नमस्कार, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल है all news by Uday sir में। दोस्तों, बहुत बड़ी बड़ी जानकारी है और HSSC चेयरमैन साहब का बहुत ही बड़ा इंटरव्यू हुआ है और बहुत ही बड़े बड़े जवाब हैं। जो भी आपके क्वेश्चन थे वो सारे यहाँ से क्लियर हो जाएंगे। हर प्रकार की जानकारी आज के पेपर में दर्शाई गई है, विद प्रूफ दिखाने की कोशिश करेंगे। चाहे आपकी ग्रुप सी भर्ती के डॉक्यूमेंट्स को लेकर पोर्टल की बात है, ग्रुप सी के लिए फरवरी में फॉर्म भरे जाएंगे, भर्तियों के लिए जो आने वाले समय में भर्तियां होंगी, ग्रुप डी के लिए फॉर्म चार फरवरी के आसपास भरे जाएंगे, ये भी बताएंगे जिन्होंने आवेदन नहीं किया है। और ग्रुप डी एग्जाम के बारे में भी चर्चा करेंगे इस वीडियो में। और एक और जानकारी है साथ के साथ, haryana पुलिस भर्ती के लिए फिजिकल में सात गुना युवा बुलाए जाएंगे भाई। तो बड़ी बड़ी जानकारी है, विद प्रूफ दिखाने की कोशिश करेंगे। और जो नए साथी हैं पहली बार इस चैनल पर कोई भी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को शेयर कर देना। तो दोस्तों देख लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से भाई। दोस्तों बारीकी से समझाने की कोशिश करेंगे, वीडियो के साथ बने रहें। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, अगर आपको नौकरी चाहिए तो भाई सारी चीज़ें ध्यान से समझने की कोशिश करना भाई। तो यहाँ पर देखें, haryana कर्मचारी चयन आयोग ग्रुप सी के CET पास उम्मीदवारों के लिए एप्लीकेशन तीन चार दिन में जारी करेगा भाई। यानी कि जो भी आपको डॉक्यूमेंट्स वगैरह लगाने हैं, जो भी आपको चेंज करना है, या फिर जिनके रिजल्ट के सामने प्रोविजनल लिखा हुआ है, familyid को लेकर कोई भी करेक्शन वगैरह करानी है भाई, सारी चीज़ों के लिए यानी कि जो आपका एप्लीकेशन यानी कि जो पोर्टल है वो HSSC की तरफ से तीन चार दिन में यानी कि जारी कर दिया जाएगा। तो यहाँ तक मैं कह सकता हूँ कि ये जो आपका पोर्टल है लगभग उनतीस तारीख के आसपास ओपन होगा, उससे पहले इसके कोई चांस नज़र नहीं आ रहे हैं। हो सकता है तीस इकतीस भी हो जाए। तो भाई एक तो ये उनके लिए बड़ी जानकारी है, यहाँ से आप अपना कोई भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह लगा सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। ये केवल उनके लिए जिन्होंने CET क्वालिफाइड किया भाई, उनकी हम बात कर रहे हैं। दूसरा यहाँ पर देखिए, ग्रुप डी के लिए पंजीकरण पोर्टल फरवरी के पहले सप्ताह तक खुलेगा, अपडेट भी होगा भाई। यानी कि जो ग्रुप डी के लिए पंजीकरण कराना चाहते हैं भाई कैंडिडेट, जिन्होंने ग्रुप डी के लिए आवेदन नहीं किया है, फॉर्म वगैरह नहीं भरे हैं, तो फरवरी के पहले वीक में शुरू हो जाएंगे फॉर्म वगैरह भरने, यानी कि चार पाँच तारीख के आसपास आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे, यानी कि ग्रुप डी की हम बात कर रहे हैं। और भाई जो कुछ भी डॉक्यूमेंट्स आप अपडेट कराना चाहते हैं ग्रुप डी में, वो अपडेट करा सकते हैं। तो यहाँ पर ये जानकारी भी दी गई है। दो बड़ी जानकारी अब तक हमने आपके सामने शेयर की है। तीसरी जो बड़ी जानकारी है भाई यहाँ पर देखें, ग्रुप डी का पंजीकरण फरवरी के पहले सप्ताह तक पोर्टल खुलने की संभावना है भाई। यहाँ पर कई जानकारी दी गई है, यहाँ पर एग्जाम के बारे में भी जानकारी दी गई है जो आपकी परीक्षा होगी भाई। यहाँ पर देखें, ग्रुप डी की CET के लिए अभी तक एनटीए ने लिखित में चार पाँच दस ग्यारह मार्च की तारीख नहीं भेजी है भाई, लेकिन यहाँ पर कुछ खास जानकारी दी गई है, वो मैं आपको पढ़कर सुना रहा हूँ भाई, वीडियो के साथ बने रहे। दैनिक सवेरा ने पूछा है कि ग्रुप डी के CET के लिए पंजीकरण के लिए पोर्टल कब तक शुरू होगा। आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने बताया कि इस पोर्टल का भी ट्रायल चल रहा है। उन्होंने कहा है कि दस पॉइंट चौवन लाख उम्मीदवार तो ऐसे जिन्होंने ग्रुप डी और ग्रुप सी के लिए पंजीकरण रखा था, कर रखा था। अगर नए पंजीकरण के लिए पोर्टल खोला जाएगा तो पहले से पंजीकृत उम्मीदवार को भी अपना योग्य सर्टिफिकेट अन्य अपडेट करने का अवसर दिया जाएगा भाई। यहाँ पर स्पष्ट कर दिया भाई, जिन्होंने पहले आवेदन कर रखे उन्हें मौका दिया जाएगा भाई फिर से अपडेट करने का। पहले से पंजीकृत उम्मीदवारों के पास कैटेगरी लिखने का प्रावधान था, मगर उसने संबंधित सर्टिफिकेट अपलोड करने का प्रावधान नहीं था भाई। यानी कैटेगरी लिखने का प्रावधान था लेकिन सर्टिफिकेट अपलोड करने का प्रावधान नहीं था। यहाँ पर ये जानकारी भी दी गई है भाई। अब वे भी सर्टिफिकेट अपलोड कर सकेंगे भाई, आप अपना सर्टिफिकेट अपलोड कर सकेंगे, ये भी एक यहाँ पर चेंजिंग कर दी गई है, या फिर अपडेट कर सकेंगे भाई। दैनिक सवेरा से पूछा कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने ग्रुप डी के सीटी के लिए चार, पाँच और दस, ग्यारह मार्च की तारीख बताई थी, क्या एनटी ने लिखित में भेज दी है? तो अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने बताया कि अभी एनटीए ने लिखित में नहीं भेजी है, मगर एनटीए को यह जानकारी है कि ग्रुप डी की पंजीकरण के लिए पोर्टल खोलने की कवायद चल रही है। दैनिक सवेरा से पूछा क्या अभी भी लगता है ग्रुप डी के लिए सीटी परीक्षा 2023 में हो जाएगी? तो अध्यक्ष ने कहा संभव हो सकती है भाई। तो यहाँ पर मार्च में आपकी परीक्षा बताई गई है संभवतः, यानी कि आज भी यही कह रहे हैं चेयरमैन साहब कि मार्च में ही एग्जाम होगा, चार, पाँच, दस, ग्यारह। और इसके बारे में जो पोर्टल वगैरह खोलने के बारे में, यानी कि एनटीए को इसके बारे में जानकारी है। तो भाई यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट्स आप लगाना चाहते हैं ग्रुप डी वगैरह में, अपने सारे कागज़ वगैरह डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लें, ये आपके लिए ज़रूरी है भाई, बाद में आपको मौका नहीं मिलेगा भाई, ठीक है ना। सारी चीज़ें आप एप्लीकेशन पर जो भी चेंज वगैरह कराना चाहते हैं, सी की हम बात कर रहे हैं, डी की हम बात कर रहे हैं, ये आपके लिए ओपन हो जाएंगे। दूसरा यहाँ पर एक और बड़ी जानकारी है भाई, बहुत बड़ी जानकारी है, आंखें खोल खबर है, कितनी बार हमने जानकारी शेयर की आप सभी के लिए। पुलिस सिपाही भर्ती के लिए सभी को आवेदन करवाए जाएंगे, यानी कि सभी के आवेदन होंगे भाई पुलिस भर्ती के लिए। उनमें से फिजिकल टेस्ट के लिए सात गुना को ही बुलाएंगे भाई, देख ले भाई, बहुत बड़ी जानकारी यहाँ पर दी गई है। दैनिक सवेरा ने पूछा क्या haryana पुलिस और महिला पुलिस के छह हज़ार पदों की भर्ती के लिए पुलिस विभाग में भर्ती नियम भेज दिए हैं। अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने कहा कि अभी तक आयोग के पास भर्ती नियम नहीं आए, ये नियम आने के बाद ही विज्ञापन जारी होगा। उन्होंने कहा कि जब विज्ञापन जारी हो जाएगा उनके बाद ग्रुप सी के सीटी पास सभी उम्मीदवारों को आवेदन करने के लिए कहा जाएगा। जिनके जितने उम्मीदवार आवेदन करेंगे उनमें से पदों की कुल संख्या का सात गुना उम्मीदवारों को छांटा जाएगा। इन सात गुना को फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट पीएमटी यानी फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट यानी पीएसटी के लिए बुलाया जाएगा। इनमें से जितने उम्मीदवार स्क्रीनिंग टेस्ट में पास हो जाएंगे उन, उन उम्मीदवारों को चार गुना को आयोग की लिखित परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। दैनिक सवेरा से पूछा कि पीएमटी पीएसटी के लिए सात गुना को बुलाने का क्या आधार है। अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने बताया कि पहले भी सात गुना को ही बुलाया जाता था, अब सीटी पास में से भी सात गुना को ही बुलाया जाएगा। तो भाई देख ले, बड़ी जानकारी, आंखें खोल खबर है भाई। मैं फिर से कह रहा हूँ, जितने भी पास है और अगर आप haryana पुलिस भर्ती का इंतजार कर रहे हैं तो भाई आपको मौका नहीं मिलेगा। CET क्वालिफाइड कराए, बलराज कुंडू का साथ दे, वरना धोखा होगा आपके साथ। पहले ही बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है ग्रुप सी की जो सभी भर्तियों के कैंडिडेट है उनके साथ ही होगा, जो पुलिस का भी इंतजार कर रहे हैं उनके साथ भी धोखा हो सकता है। केवल सात गुना बच्चे बुलाए जाएंगे। तो यहाँ पर भी आंखें खोल खबर है, जो आप सोच रहे थे दस गुना, बारह गुना, पंद्रह गुना, तो यहाँ पर कोई ऐसा प्रावधान नहीं है भाई। कोर्ट में मामला चला हुआ उसमें बढ़ चढ़ कर भाग लें। और मैं आपको एक और बात बता रहा हूँ साथ के साथ भाई, यहाँ पर ये भर्ती प्रक्रियाएँ पहले शुरू नहीं होंगी जब तक कोर्ट का डिसीजन नहीं आएगा। हम ग्रुप सी की बात कर रहे हैं, चाहे पुलिस की भर्ती है या पटवारी की है, ग्राम सचिव केनाल पटवारी की है, कोई भी भर्ती प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ेगी जब तक कोर्ट डिसीजन नहीं सुनाएगा। तो ये भी एक आंखें खोल खबर है जो हम आपके सामने शेयर कर रहे हैं। दूसरा यहाँ पर यह बता रहे हैं ग्रुप सी पदों का विज्ञापन दस फरवरी तक संभव है भाई, यानी ग्रुप सी का जो विज्ञापन है, यानी कि जो आपके फॉर्म वगैरह भरे जाएंगे वो दस फरवरी तक भरे जाएंगे और चौवन ग्रुपों में चौवन ग्रुपों में संशोधन संभव है भाई। तो यहाँ पर यह जानकारी भी दर्शाई गई है भाई। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अभी समय लेगी सरकार, यहाँ पर अभी haryana सरकार समय लेगी और मुझे नहीं लगता है कि इन भर्तियों की प्रक्रिया अभी शुरू हो जाएगी, क्योंकि इक्कीस फरवरी से पहले पहले कोई संभावना नहीं है। हो सकता है कि HSSC इसको यानी कि जब तक कोर्ट की तारीख है उस तक इसे लेकर जाए भाई, तब तक यानी कि कोई संभावना नहीं है कि शायद हो सकता है कि आपके फॉर्म भरे जाएं ना भी भरे जाएं, ऐसा भी हो सकता है। आईटीआई अनुदेशकों के साथ कैटेगरी के चार सौ पचास पदों का रिजल्ट फिर थोड़े दिन तक लटक सकता है, अध्यक्ष ने बताया है। हाई कोर्ट से लगे जुर्माने के फैसले की अपील करेंगे। टीजीटी की भर्ती नियम भी आयोग को नहीं मिले हैं, तो यहाँ पर ये जानकारी भी दर्शाई गई भाई। बड़ी बड़ी जानकारी सबसे पहले जानकारी लेकर आते हैं भाई। जो नए साथी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को शेयर कर दें भाई। और दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।